नमस्कार, जय माता दी। मैं आचार्य इंद्रदेव वशिष्ठ कालिकाधाम ज्योतिष से kundli tv के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे 2021 का ये जो साल है सभी राशियों वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से हमें फायदा हो सकता है, किन चीज़ों से नुकसान हो सकता है, किस किस चीज़ से हमें सावधानी बरतनी चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। छोटे छोटे परहेज, छोटी छोटी, छोटे छोटे उपायों से हम अपने वर्ष को अच्छा बनाने की कोशिश कर सकते हैं और हमें फायदा हो सकता है। एक छोटा सा उपाय हमारे जीवन में बहुत बड़ा काम कर देता है। एक छोटी सी जानकारी हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण काम कर जाती है। इसलिए मेहनत, उपाय और ईश्वर पर आस्था रखने से बहुत सारी मुश्किलों का निवारण हो जाया करता है। तो आइए बात करते हैं कि 2021 है, ये वर्ष जो पहली राशि है Mesh Rashi, Mesh Rashi के जातकों के लिए क्या-क्या फायदा कर सकती है, क्या-क्या फायदे दिलवा सकती है और क्या-क्या नुकसान हो सकता है। Mesh Rashi के स्वामी मंगल हैं। मंगल वृश्चिक राशि के स्वामी भी मंगल हैं। आपका राशि रत्न मूंगा बनता है और आपको बजरंगबली की आराधना करने कल्याणकारी होती है। Mesh Rashi वालों को ये जो वर्ष शुरू होगा, पहली बात तो जनवरी महीने से ही, वर्ष आरंभ से ही आपके राशि पर, खुद की राशि पर खुद ही मंगल देव विराजमान होंगे। दर्शकों, तो जनवरी का महीना तो बहुत हर्षोल्लास वाला, बहुत खुशियों वाला, बहुत उमंग भरा और बहुत रास्ते खोलने वाला होगा। जनवरी के महीने में आप कुछ भी प्लान कर सकते हैं Mesh Rashi वाले, और आपको जरूर और जरूर फायदा मिलेगा, काम रुकेगा नहीं। मैंने पहले भी कहा है कि केवल वो समय होता है, टाइम होता है जब हम कोई काम करते हैं तो निकल जाता है। तो जनवरी महीना आपके लिए अच्छा होगा क्योंकि मंगल देव खुद आपकी राशि पर विराजमान होंगे। लेकिन आपकी राशि से गुरु शनि का दसवें भाव में गोचर रहेगा इस वर्ष। बृहस्पति नवम भाव के मालिक भी बन रहे हैं, तो इसलिए ये वर्ष आपको बहुत तरक्की, बहुत उन्नति, कारोबार आदि में बहुत फायदा, नौकरी में बहुत तरक्की देने वाला बना रहेगा।
आपको ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जो वीडियो को लास्ट में कुछ छोटे-छोटे उपाय बताए जाएंगे, आप उन्हें करके छोटी-मोटी दिक्कतों को भी हटा सकते हैं। काम के लिए, नौकरी के लिए वर्ष बहुत अच्छा रहेगा। राहु महाराज आपके राशि से दूसरे घर पर रहेंगे, तो कभी अचानक से धन खर्च हो सकता है, खर्चा करना पड़ सकता है, अचानक से खर्चे सामने आप, आप आ पड़ सकते हैं। बंधु बांधवों से, पारिवारिक जनों से थोड़ा सा मनमुटाव रह सकता है, तो आप अपने बोलवाणी में बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। आप में थोड़ा सा क्रोध भी रह सकता है। केतु की युति अष्टम भाव में रहेगी, आपको स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों का सामना जरूर करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य को लेकर के आपको सतर्क रहें। जनवरी का महीना बहुत अच्छा आपके लिए जाएगा और आपको काम शुरू करने के लिए वर्ष बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें जनवरी से ही शुरुआत होगी। आगे बात करते हैं फरवरी के महीने की। मेष राशि वालों का जो फरवरी का महीना होगा, 21 तारीख तक मंगल स्वराशिगत होने से ये महीना भी आपके कारोबार के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में बहुत कॉन्फिडेंस लाएगा, तरक्की दिलवाएगा आपको, आपका प्रभाव बनेगा, लोग आपकी बात मानेंगे, आपकी बात की वैल्यू समझेंगे। फरवरी महीने में शुरुआत हो जाएगी। जब मार्च के महीने पहुंचेंगे, थोड़ा सा विघ्न बाधाओं का सामना आपको करना पड़ सकता है, रुकावटें आएंगी, कुछ चीजें सामने आएंगी जो आपको तंग करेंगी, परेशान करेंगी, लेकिन समझदारी यह है कि उनसे घबराना नहीं है, क्योंकि वो समय भी निकल जाने वाला है। तो उससे परेशान नहीं होना है, इरिटेट नहीं होना है। दिक्कतें का सामना करके, कुछ बहुत बड़ी दिक्कतें तो नहीं आएंगी, लेकिन छोटी मोटी परेशानियां आपको मार्च महीने में जरूर सता सकती हैं। अप्रैल महीना आपके लिए दौड़ धूप वाला होगा, लेकिन काम के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अप्रैल का महीना भी कोई नई चीज की शुरुआत भी कर सकते हैं इसमें आप। आपको अप्रैल महीने में कुछ नए लोग मिल सकते हैं जिनसे फायदा होगा, जो आपके संबंधी, आपके सीनियर्स हैं या आपके बिजनेस पार्टनर्स हैं या जहां जहां भी आप काम करते हैं, तो आप पर विश्वास करेंगे और आपको काम भी मिलेगा और फायदा भी होगा। मई के महीने में स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपको किसी अपने से मनमुटाव रह सकता है, दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मई का महीना आपके लिए थोड़ा सावधानी बरतने वाला है। जून महीने में आप कोई भी काम शुरू करो चलेगा। आप पार्टनरशिप में भी काम शुरू कर सकते हैं तो जून महीने में करें। बैंक से लोन लेकर काम शुरू करना है तो जून महीने में करें। अगर आपको अपने जन्म स्थान में ही काम शुरू करना है तो जून महीने में ही काम शुरू करें, तो आपको सफलता मिलने के योग बनेंगे।
जुलाई का महीना आपके लिए, अगर आप विवाहित हैं तो पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के दिक्कत बना सकता है, या फिर पत्नी से थोड़ा सा वाद विवाद हो सकता है, जिससे आपको टेंशन रह सकती है, आपको उलझन बढ़ सकती है। अविवाहित है, किसी रिलेशनशिप में है तो भी आपको थोड़ी सी इन चीज़ों में खटास नजर आएगी। अगस्त महीने पहुंचते ही शुरुआत अच्छी हो जाएगी, सारी चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाएंगी और अगस्त महीने में आपका कोई रुका हुआ काम बन सकता है। जिस काम के लिए आप बार-बार कोशिश कर रहे थे, नहीं बन रहा था, उसके बनने के आसार बढ़ेंगे। सितंबर महीने विदेश संबंधी यात्रा का प्लान कर रहे थे तो उसके काम बनने शुरू हो जाएंगे। अक्टूबर के महीने में आपको कुछ न कुछ अचानक से फायदा होने का योग बन रहा है मेष राशि वालों के लिए। जहां उम्मीद भी नहीं होगी कि यहां से कोई ऐसा फायदा हो सकता है, काम मिल सकता है, तो ऐसे अचानक से फायदा वहां पर नजर आ जाएगा और आपको मिलेगा भी। नवंबर महीने में भी कारोबार नौकरी के लिहाज से बहुत अच्छा रहेगा। दिसंबर महीने में आपका ये व्यापार बहुत अच्छा चलता रहेगा। इस संवत के मालिक भी मंगल होंगे, राजा मंगल होंगे, स्वामी मंगल होंगे, तो उसका प्रभाव पूरे देश दुनिया में पड़ेगा। तो जो परिस्थितियां देश की सरकार की रहेंगी उसका जो नेगेटिव पॉजिटिव असर आप पर मेष राशि वालों पर पड़ जाए तो वो बात अलग है, अन्यथा आपकी राशि के हिसाब से आपका ये 2021 का वर्ष लगभग अच्छा जाने वाला है। व्यर्थ विवाद, लड़ाई झगड़े से बिल्कुल बचें। आपको बजरंगबली की आराधना करनी चाहिए, तांबा आदि जरूर धारण करके रखना चाहिए और साथ में ही अपनी दिनचर्या सही रखें। जो भाई हैं, जो मित्र लोग हैं, उनसे रिलेशनशिप बहुत अच्छा रखें और साथ में प्रातःकाल उठना प्रारंभ कर दें। ये दो तीन परहेज मेष राशि वालों के लिए है। मेष राशि वालों, आपके लिए 2021 का वर्ष कुछ बहुत अच्छा करने वाला है। कुछ चीज़ें आपके जीवन में बहुत अच्छी हो सकती हैं, केवल आपको मेहनत करने की, ध्यान देने की और सावधानी की जरूरत है। इसी के साथ साथ ही आप अपनी जन्म पत्रिका भी विश्लेषण करवाते रहें, गोचर ग्रहों का, दशाओं का भी उपाय करते रहें। राशि के हिसाब से आपका ये वर्ष बहुत अच्छा जाने वाला है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।